तो क्या हाल है मेरे भाइयों का? सब बढ़िया है ना? और दिवाली के दिन है, बाहर निकल रहे होगे, काफ़ी शॉपिंग वगैरह करते हैं या फिर काम से। बस इतना ही बोलूँगा, थोड़ा सा ध्यान रखो अपने और अपनी फैमिली का। मास्क लगाना बंद मत करो। मैं नहीं चाहता दिवाली के दिनों में कोई बीमार हो। अच्छा दिन है, शॉपिंग करो, एंजॉय करो। और अगर ऑनलाइन शॉपिंग करना पसंद करते हो तो amazon पे मतलब DIWALI SALE चल रही है और काफ़ी अच्छी डील्स मिल रही है, काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट्स पे। मैं आपको सब बताऊंगा। स्मार्टफोन्स के अलावा आज मैं आपको Earphones भी बता दूंगा एक हज़ार रुपये के अंडर बेस्ट कौन से है। और काफ़ी सारे नॉन चाइनीज ब्रांड के स्मार्ट टीवी है जिन पे बहुत ही कमाल का डिस्काउंट मिल रहा है। और मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि आप नॉन चाइनीज प्रोडक्ट परचेस करोगे तो बढ़िया रहेगा। स्मार्ट टीवी तो एटलीस्ट हम ले सकते हैं बिकॉज फ़ोन्स में तो यार हम अभी भी काफ़ी ज़्यादा रिलाई करते हैं चाइनीज़ ब्रांड पे। अगर आपको भाई का कंटेंट इन्फॉर्मेटिव लगता है तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट किया करो, वीडियो को शेयर कर दिया करो और लाइक तो आप कर ही दोगे। इसके अलावा अगर कोई और डील भी मेरे को मिलेगी किसी अच्छे प्रोडक्ट पे तो मैं Instagram स्टोरीज में मैं आपको बता दूंगा, तो Instagram पे फॉलो कर लो भाई को। देखो सबसे पहले स्मार्टफोन से स्टार्ट करते हैं। सिर्फ नौ हज़ार रुपये के अंदर आपको एक कमाल का फ़ोन मिल रहा है। ये है Xiaomi redmi 9 prime। और redmi 9 prime की बेस्ट बात यह है कि नॉर्मली आपको नौ दस हज़ार रुपये में ये जो Realme C12 है, C15 है, एक तो इनमें प्रोसेसर ज़्यादा बढ़िया नहीं मिलता और एच डी प्लस डिस्प्ले मिलती है, लेकिन redmi 9 prime में आपको full H D plus I P S display मिल रही है और प्रोसेसर भी काफ़ी ज़्यादा पावरफुल MediaTek Helio G eighty मिल रहा है। डे टू डे यूजेज में आप बिल्कुल भी कोई लैग नोटिस नहीं करोगे। गेमिंग परफॉर्मेंस भी फ़ोन की काफ़ी बढ़िया है, बैटरी बैकअप भी अच्छा है। मैंने टेस्ट करा था ये फ़ोन, इसके ऊपर वीडियो भी बनाई थी, तो फ़ोन ये बढ़िया है। Amazon पे ये फ़ोन टेन थाउजेंड रुपीज़ का है, लेकिन अगर आप एस बी आई बैंक के क्रेडिट कार्ड से पे करोगे तो आपको एक हज़ार रुपये इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, तो नौ हज़ार का पड़ेगा। बट अगर आपके पास एस बी आई बैंक का कार्ड नहीं है तो आप amazon पे के थ्रू अगर पेमेंट कर दोगे पहले ही, तब भी आपको पाँच सौ रुपये इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा और साढ़े नौ हज़ार रुपये में भी ये बहुत कमाल का फ़ोन है। बट लेट से अगर आपको और भी ज़्यादा कैशबैक चाहिए तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप CashKaro के थ्रू शॉपिंग करना। CashKaro एक बहुत ही रिलायबल इंडियन वेबसाइट है। मिस्टर रतन टाटा ने खुद इसमें इन्वेस्ट किया हुआ है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूं। और दिवाली के दिन है तो नॉर्मली CashKaro आपको जितना कैशबैक देता है उससे डबल कैशबैक दे रहा है दिवाली के दिनों में। मतलब इलेक्ट्रॉनिक्स पे आपको अप टू फाइव परसेंट कैशबैक मिल रहा है। इनफैक्ट आप में से कुछ लकी यूजर्स को CashKaro टू थाउजेंड रुपीज के Amazon गिफ्ट वाउचर्स भी दे रहा है। और अगर आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से साइन अप करते हो तो आपको एडिशनल ट्वेंटी फाइव रुपीज का बोनस भी मिलेगा। आपको बस सिंपली CashKaro ऐप पे साइन अप करना है, उसके बाद आप Amazon पे क्लिक करके शॉपिंग करना स्टार्ट कर सकते हो। और CashKaro के थ्रू जो कैशबैक आपको मिलेगा वो आपके CashKaro वॉलेट में रिफ्लेक्ट हो जाएगा, जिसे आप इजीली अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफर कर सकते हो। तो मेरे अकॉर्डिंग जहां पैसे बचते हैं वहां बचा लेने चाहिए, आपको फ़ोन की कॉस्ट और भी ज़्यादा कम पड़ जाएगी। अब नेक्स्ट दो डील्स है सैमसंग के फ़ोन्स पे। अगर आपको कम बजट में सैमसंग का एक ऐसा फ़ोन चाहिए जिसमें आपको full H D plus super AMOLED display मिल जाए, तब मैं आपको रिकमेंड करूंगा samsung m21। Amazon की सेल में साढ़े बारह हज़ार का है ये। बाकी एस बी आई कार्ड का ऑफर अप्लाई करोगे तो बारह सौ पचास रुपये आपको और ऑफ मिल जाएगा और ये आपको पड़ जाएगा कुछ ग्यारह हज़ार दो सौ पचास का। तो ऐसे में ये डील काफ़ी बढ़िया है। अदरवाइज कार्ड नहीं है तो Amazon पे के थ्रू पे करोगे तो आपको पाँच सौ रुपये का कैशबैक मिलेगा। मतलब सैमसंग के जितने भी फ़ोन है, दस से बीस हज़ार रुपये के सेगमेंट में ऑलमोस्ट सभी फ़ोन्स में आपको Exynos nine six double one processor मिलता है। तो जब आपको काम बारह हज़ार रुपये के अंदर हो रहा है तो क्यों ज़्यादा स्पेंड करना? और इस फ़ोन का Camera भी काफ़ी अच्छा है, मैंने Camera कंपेरिजन भी करा था। Exynos nine six double one day to day life में मतलब ठीक ठाक सी परफॉर्मेंस आपको देगा। गेमिंग परफॉर्मेंस के लिए तो बिल्कुल नहीं है प्रोसेसर, बट नॉर्मल अगर Instagram फेसबुक यूज़ करोगे तो ठीक ठाक परफॉर्मेंस दे देगा, ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मत रखना। दो तीन महीने के बाद फ़ोन थोड़ा सा लैग करता है, बट अगर मूवीज़ देखना काफ़ी ज़्यादा पसंद है, अच्छा बैटरी बैकअप चाहिए तो आप इस फ़ोन को कंसिडर कर सकते हो। अच्छा, नेक्स्ट सैमसंग का फ़ोन है samsung m51 जो साढ़े बाईस हज़ार रुपये का है। एस बी आई कार्ड पे आपको तीन हज़ार रुपये इंस्टेंट डिस्काउंट मिल रहा है। उन्नीस हज़ार पाँच सौ में ये सैमसंग का बेस्ट फ़ोन है, क्योंकि इसमें मिलता है Qualcomm Snapdragon seven thirty G और ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ से कम के प्राइस सेगमेंट में, ट्वेंटी के पच्चीस हज़ार रुपये से कम के प्राइस सेगमेंट में सबसे best camera phone है ये। मैंने Camera कंपेरिजन करा था तब भी आपको ये बात बताई थी। तो ये फ़ोन तो मैं आपको बिल्कुल रिकमेंड करूंगा। एमोलेड डिस्प्ले के साथ सेवन थाउजेंड एम एच की बैटरी भी है और पच्चीस वॉट का चार्जर भी मिल जाता है बॉक्स में। तो ये एक परफेक्ट कंप्लीट पैकेज है सैमसंग की तरफ से। एक और फ़ोन है वन प्लस सेवन टी जो थर्टी एट थाउजेंड रुपीज़ का मिल रहा है amazon पे, और अगर आपके पास एस बी आई बैंक का क्रेडिट कार्ड है तो पाँच हज़ार रुपये आपको इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा और ये फोन आपको थर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ का पड़ेगा। तैंतीस हज़ार रुपये में वन प्लस सेवन टी एक बहुत ही कमाल की डील है। प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी मिल जाती है, full H D plus dynamic AMOLED display है, नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। आज की डेट में भी Qualcomm Snapdragon eight fifty five plus एक बहुत ही पावरफुल प्रोसेसर है, आप इसमें हैवी गेमिंग भी कर सकते हो। और मैं मानता हूँ कि आपको Realme X fifty Pro में स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव मिल जाता है और वो भी आजकल सेल में इसी प्राइस सेगमेंट का फोन है। बट वन प्लस सेवन टी इसलिए रिकमेंड कर रहा हूँ कि इसमें आपको एक पावरफुल प्रोसेसर के साथ ऑक्सीजन ओएस मिल रहा है और वन प्लस मतलब सॉफ्टवेयर ऑप्टिमाइजेशन पे काफ़ी ज़्यादा ध्यान देता है। अगर कोई बग भी फ़ोन में आता है तो सॉफ्टवेयर अपडेट दे के उसको फिक्स करने में बिलीव रखता है, इसलिए मैंने आपको वन प्लस सेवन टी रिकमेंड करा। हाँ, Camera इस फ़ोन का थोड़ा सा एवरेज है और अगर आपको बेटर Camera phone चाहिए तब मैं आपको रिकमेंड करूंगा Samsung S ten lite. Same Snapdragon eight fifty five processor है, सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है, बट यहाँ पे रिफ्रेश रेट सिक्सटी हर्ट्ज का है। ये फ़ोन भी काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है और सबसे बेस्ट बात यह है कि इस फ़ोन का जो Camera है वो भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है। इवन वन प्लस सेवन टी से बेटर है इस फ़ोन का Camera. मैंने दोनों का Camera कंपेरिजन भी करा था तो वो वीडियो भी आप चेक कर लेना। तो ओवरऑल दोनों ही फ़ोन्स बहुत बढ़िया है। बैंक ऑफर अप्लाई करोगे तो आपको कैशबैक मिलेगा और अगर आप CashKaro के थ्रू परचेस करोगे तो आपको मतलब और भी ज़्यादा कैशबैक मिल जाएगा। तो ऐसे में फ़ोन की जो इफेक्टिव कॉस्ट है वो आपको और भी ज़्यादा कम पड़ जाएगी, because CashKaro Diwali के दिनों में डबल कैशबैक दे रहा है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, आप ऐप डाउनलोड कर सकते हो। अब मुझे पता है कि आपको म्यूजिक सुनना काफ़ी ज़्यादा पसंद है और अगर एक हज़ार रुपये से कम का बजट है, अच्छे Earphones चाहिए तो सबसे पहले जे बी एल के सी वन हंड्रेड एस आई पाँच सौ पचास रुपये के मिल रहे हैं amazon की सेल में। काफ़ी अच्छे Earphones है, इसमें आपको माइक्रोफोन भी मिलता है तो आप कॉल्स भी ले सकते हो और म्यूजिक आउटपुट भी ओवरऑल आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा।
ट्रेबल थोड़ा सा ज़्यादा है बट साढ़े पाँच सौ रुपये में एक्चुअली में काफ़ी वर्थ है इस प्रोडक्ट की। अगर आपको बेटर म्यूजिक आउटपुट चाहिए तो मैं आपको सेनहाइजर के स्ट्रीट टू रिकमेंड करूंगा और इसका जो म्यूजिक आउटपुट है मतलब वो काफ़ी मेरे को अमेजिंग लगा, काफ़ी बैलेंस साउंड देखने को मिलता है, हाइज मिड्स और लोज एकदम क्लियर सुनाई देते हैं, वोकल्स मैक्स वॉल्यूम पे भी क्लियर सुनाई देंगे और उसमें मतलब जो ट्रेबल है वो भी ऑन पॉइंट है। बस एक कमी है कि सात सौ रुपये की है ये और उसमें आपको माइक्रोफोन नहीं मिलता। तो बेसिकली ये म्यूजिक लवर्स के लिए है, अगर म्यूजिक आउटपुट बढ़िया चाहिए तो सेनहाइजर स्ट्रीट टू को आप कंसिडर कर सकते हो। अब गाइज अगर आप दिवाली पे एक नया स्मार्ट टीवी परचेस करने का सोच रहे हो तो दो स्मार्ट टीवीज मैंने आपके लिए पिक करे हैं। एक्चुअली इन पे काफ़ी अच्छा डिस्काउंट मिल रहा था इसलिए मैंने पिक करा है और मुझे टीवी काफ़ी बढ़िया भी लगते हैं। मैं खुद सैमसंग का स्मार्ट टीवी यूज़ करता हूँ, शाओमी का भी स्मार्ट टीवी मेरे पास है, लेकिन मुझे पर्सनली जो सैमसंग का टीवी है वो बेटर लगता है। तो 55 इंचेस में सैमसंग का स्मार्ट टीवी आपको सिर्फ पचास हज़ार का मिल रहा है amazon की सेल में। सबसे बेस्ट पार्ट ये है कि ये फिफ्टी थाउजेंड का टीवी है, इसमें आपको 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। नॉर्मली जो, अ, एल जी के, सोनी के या फिर दूसरे ब्रांड्स के टीवी आते हैं उनमें जो आपको रिफ्रेश रेट मिलता है वो या तो 40 हर्ट्ज होता है या 50 हर्ट्ज होता है, बट आपको इस सैमसंग के टीवी में 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। बाकी Amazon Prime, Z five almost सभी ये O T T platform support करता है, एप्लीकेशन सारी प्रॉपरली वर्क करती है। ये टाइजन ओएस के ऊपर बेस्ड है, तो ऐसा मत समझना कि एंड्रॉइड टीवी नहीं है तो उसमें सारी एप्लीकेशंस वर्क नहीं करेंगी, सारी ऐप्स प्रॉपरली वर्क करती है। इवन ये एंड्रॉइड स्मार्ट टीवी से ज़्यादा फास्ट है, जैसे ही आप टर्न ऑन करोगे टीवी एक सेकंड में ऑन हो जाता है ये। इवन पिक्चर क्वालिटी और म्यूजिक आउटपुट भी काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है, तो डेफिनेटली आप इस सैमसंग के टीवी को कंसिडर कर सकते हो। मॉडल नंबर आप यहाँ पे एक बार चेक कर लेना और सेम टीवी ही ऑर्डर करना अगर परचेस करना हो तो। इसके बाद अगर आपका बजट थोड़ा ज़्यादा है, 65 इंचेस में टीवी परचेस करना है, तो एलजी का मैं आपको ये वाला मॉडल रिकमेंड करूंगा। ये बेसिकली 82, 83,000 रुपीज़ का है। बाकी अगर आप बैंक ऑफर अप्लाई करोगे तो आपको और डिस्काउंट मिल जाएगा और CashKaro के थ्रू परचेस करोगे तो आपको और भी ज़्यादा कैशबैक मिल जाएगा। इस टीवी के अंदर आपको आईपीएस पैनल मिलता है। अब ये 50 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करता है, लेकिन बेस्ट बात यह है कि आईपीएस पैनल है जिसकी वजह से जो आपको व्यूइंग एंगल्स है वो काफ़ी अच्छे देखने को मिलेंगे। लेट से अगर आपको कोई फैमिली मेंबर साइड से भी बैठ के टीवी देख रहा है तो कलर्स जो है वो फेड नहीं होते, प्रॉपर मेंटेन करता है ये कलर्स को, तो आईपीएस पैनल इसी वजह से जाने भी जाते हैं। तो ओवरऑल ये एलजी का टीवी बहुत बढ़िया है, 50 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, सारी ये नॉर्मल आपकी जो ऐप्स होती है वो सपोर्ट करता है और सेल में ये मतलब 83,000 में total value for money product है। डेफिनेटली आप इसको भी कंसिडर कर सकते हो। इसके अलावा अगर और कोई डील होगी टीवी पे, अगर आपको कम बजट में कोई परचेस करना है 43 इंचेस में या कोई और, तो आप मुझे Instagram पे पूछ सकते हो, मैं Instagram स्टोरीज में भी आपको बताता रहूंगा। और मैं उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो में आपको भाई का कंटेंट इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then you guys have a great day.